हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study our life में। तो कल हमारा गुप्त गुप्त काल तक कंप्लीट हो गया था। अभी पुर्ववलोकन चल रहा है जिसमें Ancient History चल रहा है। तो हमने गुप्त काल तक कंप्लीट कर लिया था। अब हम प्राचीन भारत में स्थापत्य कला को स्टार्ट करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला है हमारा खजुराहो का कदरिया महादेव मंदिर बनवाया था चंदेल शासक ने। खजुराहो के मंदिर संबंधित है हिंदू धर्म और जैन धर्म से। खजुराहो का जो मंदिर है वो दोनों धर्म से संबंधित है। खजुराहो स्थित मंदिर का निर्माण करवाया था चंदेल राजवंश राज के चंदेल राजवंश के राजाओं ने। खजुराहो मंदिर का निर्माण चंदेल राजवंशों का राजाओं ने करवाया था। उसके बाद है हमारा खजुराहो का मंगेतेश्वर मंदिर समर्पित है शिव को। खजुराहो का मंदिर जो है शिव भगवान के लिए है। कदारिया महादेव, चौसठ योगिनी, दशावतार एवं चित्रगुप्त में से वह मंदिर जो खजुराहो में नहीं है वो है दशावतार। दशावतार मंदिर कहाँ है? यूपी के झांसी में ए, ये मंदिर है। ये ये विष्णु जी का मंदिर है, वहीं बनाया गया है। देवगढ़ में पड़ता है, देवगढ़ बेतवा नदी के तट पर। खजुराहो के मंदिर, भीमबेटका की गुफाएं, सांची के स्तूप तथा मांडू महल में से वह जो विश्व धरोहर स्थल, इसको विश्व धरोहर स्थल का इंग्लिश मीनिंग होता है वर्ल्ड हेरिटेज साइट में नहीं है, वो है मांडू का महल। मांडू का महल को ही हिंडोला महल भी कहते हैं। अगला है हमारा भीतरगांव मंदिर, ग्वालियर का ते, तेली मंदिर, कदारिया महादेव मंदिर और तथा ओशिया मंदिर में से वह जिसका शिखर द्रविड़ शैली में बना हुआ था वो ग्वालियर का तेली मंदिर है। एक सौ से अधिक बौद्ध गुफाएं कन्हेरी केंद्र में है। अगला है हमारा आबू का जैन मंदिर बना है संगमरमर से। भावनगर, माउंट आबू, नासिक तथा उज्जैन नगरों में से वह जिसके निकट पालीताना मंदिर अवस्थित है वो भावनगर में है। एलिफेंटा की गुफाएं मुख्यतः जिस धर्म से मतावलियों के उपयोग के लिए काटकर बनाई गई थी वह शैव धर्म एवं बौद्ध धर्म है। एलिफेंटा के प्रसिद्ध शैल को काटकर बनाए गए मंदिरों का श्रेय दिया जाता है राष्ट्रकूटों को। अजंता, भांजा, एलिफेंटा तथा एलोरा में से त्रिमूर्ति के लिए विख्यात है एलिफेंटा। एलिफेंटा जो है वो त्रिमूर्ति के लिए विख्यात है। प्राचीन भारत में गुप्त काल से संबंधित गुफा चित्रांकन के केवल दो उदाहरण उपलब्ध हैं। इनमें से एक अजंता की गुफाएं में किया गया चित्रांकन है और दूसरा गुप्त काल के चित्रांकन का अवशिष्ट उपलब्ध है, ये बाकी गुफाओं में। एलोरा के गुहा मंदिर संबंधित है हिंदू, बौद्ध और जैन से।
इसके ऊपर तीन स्तूप बना हुआ है, तो वो एक जो है हिंदू के लिए है, एक बौद्ध के लिए, एक जैन के लिए है, तीनों धर्म के लिए है। एलोरा में गुफाओं और शैलकृत मंदिर है हिंदुओं, बौद्ध एवं जैनों के लिए। बौद्ध, हिंदू और जैन शैलकृत गुफाओं के साथ विद्यमान है एलोरा में। पश्चिमी भारत में प्राचीनतम शैलकृत गुफाएं हैं नासिक, एलोरा और अजंता में। एलिफेंटा, नालंदा, अजंता तथा खजुराहो में से बौद्ध गुफाएं मंदिर के लिए प्रसिद्ध है। अजंता की मन, अजंता की मंदिर। एलोरा गुफा का निर्माण करवाया था राष्ट्रकूटों ने। शैलकृत स्थापत्य का आचार माना जाता है कैलाश मंदिर को, एलोरा को, कैलाश मंदिर एलोरा को। एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण किया था राष्ट्रकूट वंश ने। एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया था कृष्ण प्रथम ने। यह राष्ट्रकूट वंश का शासक था कृष्ण प्रथम, इन्होंने ही एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया था। राष्ट्रकूटों का संरक्षण प्राप्त होता है जैन धर्म को। अजंता एवं एलोरा की गुफाएं स्थित है औरंगाबाद, महाराष्ट्र में। अगला है सुमेलित है गुप्त मंदिर और स्थान। ये कुछ मंदिर दिया गया, उनका स्थान दिया गया हुआ है, देखते हैं। ईंट निर्मित मंदिर कहाँ है? भीतर गांव में। दशावतार मंदिर देवगढ़ यूपी में। शिव मंदिर भुमरा, विष्णु मंदिर एरन में। भारतीय शिलावास्तु के इतिहास के संदर्भ में सत्य कथन है। भीमबेटका की गुफाएं भारत की प्राचीनतम अवशिष्ट शैलकृत गुफाएं हैं। बराबर की शैलकृत गुफाएं सम्राट अशोक द्वारा मूलतः आजीविकों के लिए बनाई गई थी। एलोरा में गुफाएं विभिन्न धर्मों के लिए बनाई गई थी। एलोरा की जो गुफा है वो तीन धर्मों से जुड़ा हुआ था। अजंता की कला को प्रश्न यानी सहायता दिया था वाकाटक ने। अजंता की गुफाएं रामायण, महाभारत, जातक कथाएं तथा पंचतंत्र कहानियों से संबंधित है। जातक कथाओं से भित्ति चित्रकला के लिए भी जाना जाता है अजंता की गुफा एवं लेपाक्षी मंदिर को भित्ति चित्र के लिए। अजंता और महाबलीपुरम के रूप में ज्ञात दो ऐतिहासिक स्थानों में से समान है, वह है दोनों में शिलाकृतियों का स्मारक। अगला हमारा सुमेलित है। हम्पी कर्नाटक में है, नागार्जुनकोंडा आंध्र प्रदेश में है, शिशुपालगढ़ उड़ीसा में पड़ता है, अरिकामेडु पुडुचेरी में है। कोणार्क का सूर्य मंदिर बनवाया था नरसिंह देव बर्मन ने। काला पैगोडा के नाम से जाना जाता है कोणार्क के सूर्य मंदिर को। कोणार्क के सूर्य मंदिर को क्या किस नाम से जाना जाता है? कैला कैला काला पैगोडा के नाम से। मोढेरा का सूर्य मंदिर स्थित है गुजरात में। जब आपने लोग हिस्ट्री का पिछले वीडियो एनसीईआरटी में पढ़ा होगा तो हम बताए थे कि भारत में कुल चार चार सूर्य मंदिर हैं, तो कोणार्क में है, गुजरात में है, और आप लोग कमेंट करके बताएंगे और कहाँ है दो। लिंगराज मंदिर अवस्थित है भुवनेश्वर में। उड़ीसा में नष्ट होने से बचे मंदिरों में सर्वाधिक बड़ा और सबसे ऊंचा मंदिर है लिंगराज मंदिर।
जगन्नाथ मंदिर स्थित है उड़ीसा में। भुवनेश्वर तथा पुरी के मंदिर निर्मित है नागर शैली में। विष्णु को समर्पित अंकोर वाट मंदिर स्थित है कंबोडिया में। बोरोबुदुर स्तूप स्थित है जावा में। अंकोर वाट मंदिर मंदिर समूह का निर्माण बारहवीं शताब्दी में करवाया था सूर्यवर्मन द्वितीय ने। द्रविड़ शैली के मंदिरों में गोपुरम से तात्पर्य है तोरमान के ऊपर बने अलंकृत एवं बहुमंजिला भवन से। ये द्रविड़ शैली मंदिरों का दो लक्षण, इसको पहचानने का दो तरीका है। एक तो इसके अगल बगल चार से अधिक मंदिर छोटी छोटी बनी होती है और दूसरा शिखर और विमान पिरामिडी आकृति का होगा द्रविड़ शैली का। चट्टानों को काटकर महाबलीपुरम तथा ममल्लीपुरम का मंदिर बनवाया गया था पल्लव द्वारा। महाबलीपुरम का सप्तरथ मंदिर बनवाया गया था नरसिंहवर्मन प्रथम के द्वारा। महाबलीपुरम के रथ का निर्माण करवाया था नरसिंहवर्मन प्रथम ने। द्रौपदी रथ, भीम रथ, अर्जुन रथ तथा धर्मराज रथ में से वह रथ मंदिर जो सबसे छोटा है वो है द्रौपदी रथ, सबसे छोटा है। सुमेलित है, स्थान और स्मारक दिया हुआ है। एलिफेंटा एक गुफा है। श्रवणबेलगोला मूर्ति बौद्ध का है। खजुराहो मंदिर है जैन का। सांची स्तूप है। अगला है हमारा सुमेल, सुमेलन है, ऐतिहासिक स्थल और राज स्थल दिया हुआ, उसका राज दिया भीमबेटका मध्य प्रदेश में है। शोर टेम्पल तमिलनाडु में है। हम्पी कर्नाटक में है। मानस असम में है। एलोरा की गुफाएं राष्ट्रकूट ने बनवाया था। मीनाक्षी मंदिर पांड्य के द्वारा बनाया गया था। खजुराहो मंदिर चंदेल शासक के द्वारा और महाबलीपुरम मंदिर पल्लव वंश के द्वारा बनवाया गया था। अगला हमारा बैजनाथ धाम एक शिव मंदिर है। सारनाथ बुद्ध का शांति का प्रथम प्रवचन स्थल है। बुद्ध के शांति स्थल यही सारनाथ में है। दिलवारा जैन मंदिर है ये। बद्रीनाथ विष्णु मंदिर है। उसके बाद अगला है हमारा सुमेलित है, सूर्य मंदिर कोणार्क में है। लिंगराज मंदिर भुवनेश्वर में है। हवा महल जयपुर में है। गोमतेश्वर की प्रतिमा कर्नाटक में। अगला है हमारा नालंदा एक विश्वविद्यालय है। सारनाथ अशोक का स्तंभ है। सांची स्तूप है। कोणार्क सूर्य मंदिर है। प्राचीन नगर तक्षशिला स्थित है सिंधु तथा झेलम नदियों के बीच। सोनगिरी जहां 108 जैन मंदिरों बने हुए थे स्थित हैं दांतिया के सन्निकट से। सोनगिरी का ऐतिहासिक दिगंबर जैन तीर्थ स्थल स्थित है मध्य प्रदेश में। दिलवारा जैन मंदिर है माउंट आबू में अरावली पर्वत पर।
प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर अवस्थित है हम्पी में, हम्पी कर्नाटक में। नागर, द्रविड़ और वेसर भारतीय मंदिर वास्तु की तीन मुख्य शैलियाँ हैं। उस टाइम मंदिर की तीन शैलियाँ हुआ करती थी, नागर, द्रविड़ और वेसर। नागर और द्रविड़ दोनों से मिलकर वेसर शैली बना था। भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में, और ये नागर शैली जो है ये उत्तर भारत का मंदिर था और द्रविड़ शैली जो था ये दक्षिण भारत का मंदिर हुआ करता। भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में पंचायतन शब्द निर्दिष्ट करता है मंदिर रचना शैली को। प्रसिद्ध नम नैमिषारण्य स्थित है सीतापुर में, सुमेलित है विख्यात मूर्तिशिल्प और स्थल। कुछ शिल्प मूर्ति है उसका जगह का नाम दिया, देखते हैं। बुद्ध के महापरिनिर्वाण की एक भव्य प्रतिमा जिसके ऊपर की ओर अनेक देवी संगीत तथा नीचे की ओर उनके दुखी अनुयायी दर्शाए गए हैं। प्रस्तर पर उत्कीर्ण विष्णु के वराह अवतार की विशाल प्रतिमाएँ जिसमें वह देवी पृथ्वी, सॉरी कुछ ज़्यादा ही पढ़ गए हम। बुद्ध के महापरिनिर्वाण की एक भव्य प्रतिमा जिसमें ऊपर की ओर अनेकों देवी संगीतज्ञ और नीचे की ओर उनके दुखी अनुयायी दर्शाए गए हैं, वो अजंता अजंता में है। दूसरा है हमारा प्रस्तर पर उत्कीर्ण विष्णु के वराह अवतार की विशाल प्रतिमा जिसमें वह देवी पृथ्वी के गहरे विक्षुब्ध सागर से उबारते हुए दिखाए दर्शाए गए हैं, वह उदयगिरी की गुफा है। और तीसरा है हमारा विशाल गुलाश्मय पर उत्कीर्ण अर्जुन की तपस्या और गंगा अवतरण मामल्लापुरम में है। भारत के कला और पुरातात्विक इतिहास के संदर्भ में भुवनेश्वर स्थित लिंगराज मंदिर, धौली स्थित शैलकृत हाथी, महाबलीपुरम स्थित शैलकृत स्मारक तथा उदयगिरी स्थित वराह मूर्ति में से वह जिसका सबसे पहले निर्माण किया गया था वो धौली स्थित शैलकृत हाथी है। उसके बाद है उसके बाद है दक्षिण भारत। दक्षिण भारत दक्षिण भारत में कुछ राजवंश हुआ करते थे जो चोल, चालुक्य, पल्लव और संगम, ये चार युग था। तो पहले हम पढ़ते हैं। नवीं शताब्दी ईस्वी में चोल साम्राज्य की नींव डाली थी विजयालय द्वारा। चोल वंश साम्राज्य का नींव किसने डाला था? विजयालय। वह मंदिर परिसर जिसमें एक भारी भरकम नदी नंदी की मूर्ति है जिसे भारत की विशालतम नंदी मूर्ति माना जाता है, वो बृहदेश्वर मंदिर है। तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर जिस चोल शासक के काल में निर्मित हुआ था वह है राजराज प्रथम के। चोलों का राज फैला था कोरोमंडल तट से दक्कन के कुछ भाग तक। कावेरीपत्तनम, महाबलीपुरम, कांजी और तंजौर में जो चोलों की राजधानी है वो तंजौर है। चोल प्रशासन की विशेषता थी ग्राम प्रशासन की स्वायत्तता।
वह दक्षिण भारतीय राज्य जिसमें उत्तम ग्राम प्रशासन था वो चोल था। चोलों के अधीन ग्राम प्रशासन के बहुत सारे ब्यौरे जिन शिलालेखों में हैं वो हैं उत्तर मेरुरन में। चोल शासकों के शासनकाल में उद्यान प्रशासन का कार्य देखता है टोठावरियम। अगला है हमारा सही कथन है। चोलों ने पांड्य तथा चेर शासकों को पराजित कर प्रायद्वीपीय भारत पर प्रारंभिक मध्यकालीन समाज में अपना प्रभुत्व स्थापित किया। चोलों ने दक्षिण पूर्व एशिया में शैलेंद्र साम्राज्य के विरुद्ध सैन्य चढ़ाई की तथा कुछ क्षेत्रों को जीता। ये दोनों स्टेटमेंट है चोलों के बारे में। चोल काल में निर्मित नटराज की कांस्य प्रतिमाएँ में देवाकृति प्रायः चतुर्भुज है। दक्षिण भारत के विशेषकर चोल युग के स्थापत्यों की विश्व में श्रेष्ठतम प्रतिमा रचना माना जाता है नटराज को। विशेषतर चोल युग में जो सबसे विशेष श्रेष्ठ प्रतिमा माना जाता है वो किसी का तो वह है नटराज की मूर्ति का। पहले हम लोग नटराज की, नटराज का एक ज्योमेट्री बॉक्स भी आया करता था, शायद अभी भी आता ही होगा। तो आप लोग देखते हैं कि उस पर एक नर्तकी का बना हुआ मूर्ति था, वही एक नटराज थे। चोल शासकों के समय में बनी हुई प्रतिमाओं में सबसे अधिक विख्यात हुई नटराज शिव की कांसे की प्रतिमाएँ। शिव की दक्षिणामूर्ति प्रतिमा उन्हें प्रदर्शित करती है शिक्षक के रूप में। बहत्तर व्यापारी चीन में भेजे गए थे कुलोतुंग प्रथम के कार्यकाल में। चोल चोल, चेर, पल्लव एवं राष्ट्रकूट में से दक्षिण भारत का वह राजवंश जो अपनी नौसैनिक शक्ति के लिए प्रसिद्ध था वो था चोल। अगला है हमारा चालुक्य, चोल, कदम्ब तथा कलचुरी राजवंशों में से वह जिसके शासक अपने शासनकाल में ही अपना उत्तराधिकारी घोषित कर देते थे वो चोल वंश था। चोल वंश अपने जीते जी अपना उत्तराधिकारी घोषित कर देते थे। चोल शासकों में जिसने बंगाल की खाड़ी को चोल झील का स्वरूप प्रदान किया वह था राजेंद्र प्रथम। गैकोंडा चोलपुरम की स्थापना किया था राजेंद्र प्रथम ने। वह चोल शासक जिसके चोल गगम नामक वृद्ध कृत्रिम झील बनने का श्रेय दिया जाता है राजेंद्र प्रथम। अगला है वह चोल राजा जिसने जल सेना प्रारंभ की, राजराज प्रथम। चोल शासक जिसने श्रीलंका के उत्तरी भाग पर विजय प्राप्त किया वो राजराज प्रथम था। ये श्रीलंका के उत्तरी भाग पर अपना विजय प्राप्त किया था। चोल राजाओं में से वह जिसने सिलोन पर पूर्ण विजय प्राप्त किया था वो राजेंद्र प्रथम था। वह चोल राजा जिसने श्रीलंका को पूर्ण स्वतंत्रता दी और सिंहल राजकुमार के साथ अपनी पुत्री का विवाह कर दिया, कुलोत्तुंग प्रथम था। अगला है हमारा सुमेलित है शब्द और विवरण। कुछ शब्द दिया हुआ उस शब्द का विवरण दिया हुआ पढ़ते हैं। एरीपति, ये जो होता था भूमि जिससे मिलने वाला राजस्व अलग से ग्राम जलाशय के रख रखाव के लिए निर्धारित कर दिया जाता था। अगला है हमारा तनयूर, स्थानीय प्रशासन में बड़े नगरों में अलग कुर्रम गठित करना।
घाटी का प्रायः मंदिरों के साथ संबंध विद्यालय। ये कुछ वर्ड दिए तो उनका विवरण दिया हुआ था। अगला है हमारा प्राचीन भारत का वह महत्वपूर्ण व्यापार केंद्र जो उस व्यापार मार्ग पर था जो कल्याण को बेंगी से जोड़ता था, वो है तंगर। कल्याण को बेंगी से कौन जोड़ता था? तगर। चालुक्य वंश का सबसे महान शासक पुलकेशिन द्वितीय था, बहुत इंपॉर्टेंट है। चोल, चालुक्य, पाल तथा सेन में से वह वंश जिसके प्रायः महिलाओं के प्रशासन में उच्च पद प्रदान किए वो चालुक्य था। चालुक्यों की राजधानी वातापी में थी। संस्कृत के कवि और नाटककार कालिदास का उल्लेख हुआ पुलकेशिन द्वितीय के ऐहोल अभिलेख में। प्राचीन सांस्कृतिक ग्रंथों में प्रायः यवन प्रिय शब्द घोतक था काली मिर्च का। संगम साहित्य में तोलकापियम एक ग्रंथ है तमिल व्याकरण का। शिल्पादिक्रम के लेखक था इलगो ऑडिगल, शिल्पादिक्रम के लेखक थे। उसके बाद है सुमेलित है तिरुकुल्लूर एक दर्शन है इनका। तोलकापियम व्याकरण का ग्रंथ है। शिल्पादिक्रम प्रेम कथा है और मणिमैकले बनिक कथा है। ईसा की प्रारंभिक शताब्दी में भारत तथा रोम के बीच घनिष्ठ व्यापारियों संबंध की सूचना प्राप्त होती है आर्किमेडू पुरास्थल के खुदाइयों से। अरिकामेडु ताम्रलिप्ति कोरके और बारबेरिकम में से वह बंदरगाह जो पुडेकू नाम से the Periplus of the Erythraean Sea के लेखक को ज्ञात होता है वो और अरिकामेडु है। रोमन बस्ती प्राप्त हुई थी अरिकामेडु से। एम्फोरा जार होता है एक लंबा एवं दोनों तरफ हत्थेदार जार। कदम्ब, चेर, चोल तथा पांड्य राजवंशों में से जिनका उल्लेख संगम साहित्य में नहीं था वो कदम्ब वंश है। अगला है हमारा चेर, चोल, पल्लव तथा पांडव में से वह जो तमिल देश के संगम युग का राजवंश नहीं था वो पल्लव था। धार्मिक कविताओं का संकलन कुरल है तमिल भाषा में, कुरल तमिल भाषा का है। कुरल तमिल ग्रंथ जिसे लघुवेद की संज्ञा दी गई है वो कुरल है। तमिल रामायणम या रामा अवतारम के लेखक कंबन है। मध्यकालीन भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में सत्य कथन है। कुछ स्टेटमेंट दिया हुआ जो सही है, पढ़ते हैं। तमिल क्षेत्र के सिद्ध मतलब सीतर एकेश्वरवादी थे तथा मूर्ति पूजा की निंदा करते थे। कन्नड़ क्षेत्र लिंगायत पुनर्जन्म के सिद्धांत पर प्रश्न चिन्ह लगाते थे तथा जाति अधिकतम को अस्वीकार करते थे। ये स्टेटमेंट है। अगला है हमारा सुमेलित है, सूची दिया हुआ है, पढ़ते हैं। गुप्त देवगढ़ के, चंदेल खजुराहो से, चालुक्य बादामी के और पल्लव पनमैले से।
चतुर्वेदी मंगलम प्रसिद्ध अष्टदिग्गज तथा मणिग्रामम में से वह जो प्राचीन भारत के व्यापारी का निगम था वो है मणिग्रामम। दक्षिण भारत का प्रसिद्ध तक्कोलम का युद्ध हुआ था चोल और राष्ट्रकूट के मध्य, चोल और राष्ट्रकूट के मध्य तक्कोलम का युद्ध हुआ था। कब हुआ था आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे ईस्वी। चोल साम्राज्य के अंततः समाप्त किया था मल्लिक काफूर ने। मलिक कफूर ने चोल साम्राज्य को समाप्त कर दिया था। अगला है हमारा संगम युग में उरैयूर विख्यात था सूती वस्त्र के केंद्र के रूप में। पांड्य राजा की जीवन रेखा थी बेंगी नदी। संगम पतन जो पश्चिमी तट पर स्थित थे नौरा, तोंडी, मुसेसरी और नेलसेंडा के। संगम बालीन साहित्य में कौन वो एवं मनन प्रयुक्त होते हैं राजा के लिए? ये कुछ शब्द है जो राजा के लिए प्रयुक्त होते थे। तृतीय संगम हुआ था मदुरई में। प्रथम एवं द्वितीय संगम का आयोजन क्रमशः हुआ था मदुरई और कपाटपुरम अलेवाई में। प्रथम मदुरई में, दूसरा कपाटपुरम में और तृतीय भी मदुरई में ही हुआ था। वह ऋषि जिसके बारे में कहा जाता है कि उन्हें दक्षिण भारत का आर्यकरण किया, उन्हें आर्य बनाया, वो अगस्त मुनि थे। अगला है हमारा सुमेलित चालुक्य बादामी पल्लव कांचीपुरम में था, हर्ष कन्नौज का शासक था और पांड्य मदुरई का शासक था। वह चीनी यात्री जिसने चालुक्यों के शासनकाल में चीन एवं भारत के संबंधों का विवरण दिया वो मतवालिन था, मत्यावलिन था। चालुक्यों राजपूत गुप्त एवं मौर्यों में से वह राजवंश जिसने उत्तर भारत पर शासन नहीं किया वो चालुक्य था। कदम्ब राजाओं की राजधानी बनवासी थी। दक्षिण भारत का वह वंश जिसके राजा ने रोम राज्य में एक दूत 26 ईस्वी में भेजा था वो पांड्य था। मीनाक्षी मंदिर स्थित है मदुरई में। अगला है हमारा सुमेलित है। मीनाक्षी मंदिर मदुरई में, वेंकटेश्वर मंदिर तिरुमाल में है, महाकाल मंदिर उज्जैन में है और बेलूर मठ हावड़ा में है। प्राचीन साहित्य एवं साहित्यकार देखते हैं कितना बड़ा चैप्टर है और ये लंबा होगा तो इसको यहीं पे कंप्लीट कर देंगे। ये ये कुछ ये ज़्यादा लंबा है तो इसको यहीं पे स्टॉप करते हैं हम अपना वीडियो को। तो वीडियो हमारा समाप्त होता है आज का। तो मिलते हैं कल के वीडियो के साथ। अगर आप लोगों को हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर आप लोग हमारे Telegram Channel से जुड़ना चाहते हैं तो हमारे Telegram Channel है studyourlife, जिसका link मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप लोग वहाँ से जाके ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ मैं इससे इससे रिलेटेड पीडीएफ डालती रहती हूँ, आप लोगों को मिल जाएगा। तो चलिए मिलते हैं कल के वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।